आज का दिन वास्तों में विशेश है माननी प्रधान मंत्री श्री नरेंद्रजी मोदी के सबका साथ सबका विकाज गुरुमंत्र का अनुसरन करते हुए पूरे शहर स्वच एवं प्रधुशन मुक्त नदी तथा हरित एवं स्वच मोबिलिटी के तरफ एक महत्व पूर्ण कदम पढ़ा रहा है मुला मुठा नदी के प्रधुशन उपशमन परियोजना का शीला न्यास भारत सरकार की प्राथमिक्ता सूची में जल संवर्धन ये उच्च प्राथमिक्ता पर रखा गया है और इसी प्राथमिक्ता के फल स्वरूप स्थापित की गई है NRCP यानी राश्ट्रिय नदी संवर्धन योजना फैलता भौगलिक विस्तार एवं बढ़ती लोक संख्या के चलते सीवेज उत्पादन में बढ़ोतरी होना स्वाभाविक है जिसके लिए मुला मुठा के न्यूनिकरण क्षेत्र में 396 दशलक्ष लीटर प्रतिदिन क्षमता के 11 सीवेज प्रकल्प एवं 55 किलोमेटर लंबी सीवेज वाहक पाइपलाइन प्रस्तावित की गई है इस परियोजना के लिए भारत सरकार ने जापान इंटरनेशनल कोपरेशन एजनसी जाइका से 990.26 करोड रुपए का रिन प्राप्त किया है इस योजना का मुख्य हेतु है मुला मुठा नदी के जल और उसकी जैविक संपदा का संवरक्षन करना तथा जल शुद्धिकरण के लिए आवश्यक सीवेज एकत्रिकरण प्रणाली को सीवेज प्रक्रिया प्रकल्प से जोड़ना हमारे देश के परमवंदनी एवं दूरदर्शी प्रधान मंत्री श्री नरेंद्रजी मूदी के शुभाथों से मुला मुठा नदी के प्रदुशन उपशमन परियोजना के पथदर्शक प्रकल्प का शीला न्यास किया जा रहा है पुने महानगरपाली का द्वारा मुला मुठा नदी पुनुरुच जीवन प्रकल्प का नियोजन किया है इस परियोजना का मुख्य उद्देश है नदी किनारे बसार रहिवासी क्षेत्र बाढ़ से सुरक्षित रखना, नदी के तटवर्ती क्षेत्र पर होता अतिक्रमन रोकना, नदी में जलस्तर को बनाए रखना, नदी की ओर जाने वाले घाट और रास्तों को सुधारना, और नदी के पास स्थित, एतिहासिक इमारतों और उद्ध्यानों को नदी के साथ जोड़ना, समूचे 44 किलोमेटर लंबे नदी पात्र के विकास के लिए 4727 करोड रुपए की लागत आने का अनुमान है, इसमें से संगम पुल से मुंडवा पुल तक के 9 किलोमेटर लंबे 889 करोड रुपए अनुमानित खर्च होगा, इस परियोजना में नदी से सलनगन और भी प्रस्तावित कारियों का समावेश है, जैसे साइकल ट्रैक, जॉगिंग ट्रैक, नौका विहार, इत्यारी, मुला मुठा नदी के पुनरुजीवन का प्रकल्प, पुने के लिए नि 140 E-Bus और बानेर E-Depo का लोखारपन समारोख 150 E-Bus द्वारा 2 करोड किलोमिटर का संचल अनपूरा किया है PM-PML महराष्टर में सबसे अधिक E-Bus सेवा देने वाली पहली शहरी परिवहन संस्था बन के इसमें आज तक मार्ज 2022 तक FAME 2 द्वारा प्राप्त होने वाली 150 E-Bus को मिला के 8 E-Depo द्वारा 650 E-Buses शहरवासियों को उपलब्ध होंगी पुने एवं पिम्प्री चिंस्वड महानगर पालिकाओं के शहरवासियों के लिए प्रदूशन मुक, वातानुकुलित, आरामदाई तथा फाइदेमंद सार्विजनिक परिवहन की सेवा देने के लिए E-Bus को प्राथमिक्ता दर्शाई गई है आदरनीय प्रधान मंत्री श्री नरेंदर जी मोदी के शुभा हतों से एक सो चालीस E-Bus और बानेर E-Depo का लोकारपन हो रहा है श्री आर के लक्षमन कला संग्रहले का उद्गाटन समारो पद्मभूशन पद्मविभूशन और रमन मैगसेसे जैसे पुरसकारों से सम्मानित विश्व विख्यात व्यंग चित्रकार श्री आर के लक्षमन जी की स्मृती को समर्पित कला गलियारे का निर्मान पुने महानगरपाली का द्वारा बालेवाडी पुने में किया गया है लगभग 30,000 व्यंग चित्रों की संपदा के धनी श्री आरके लक्षमन जी अपने तीखे व्यंग चित्रों के लिए प्रसिध थे प्रसिध टीवी धारावाहिक मालगुडी डेज ने श्री लक्षमन को घर घर में पहुँचा दिया इस धारावाहिक पर आधारित एक audio-visual model भी इस गलियारे में दिखाया जाएगा भारत के द्रश्टा प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र जी मूदी द्वारा महान व्यंग चित्रकार श्री आरके लक्षमन कला संग्रहलय उदगाटन के शुबसयोग के हम सब साक्षी है झाल झाल दो झाल ढाएगास ओरानба मियान के दोलिया